नमस्कार मित्रो, मैं हूँ अनिश्का श्रिवास्तव E-Spirit World चानल में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मित्रो किसी लड़की को समझना इतना आसान काम नहीं है अब आप सोचेंगे कि फिर लड़की का क्यारेक्टर पता करने के लिए क्या किया जाए घबराईये मत्र, एक तरीका है, वो है जोड़िश शास्त्र जी हाँ, यह एक ऐसा शास्त्र है जो हमें जीवन की कई अंजानी बातों की जानकारी दे देता है किसी महिला या लड़की का स्वभाव और चरित्र को समझने में भी यह काफी मददगार साबित हो सकता है इसके लिए आपको उस महिला या लड़की का मुलांग पता करना होगा, जिसके क्यारेक्टर के बारे में आप जानना चाते हैं अंक जोतिश के अनुसार, लड़की का जन्म जिस तिथी में होता है, वह उनका मुलांग होता है उस अंक का उसके जीवन के हर शेत्र में प्रभाव दिखता है चाहे वो रिलेशन्शिप हो या करियर इसलिए लड़की के मुलांग को जानकर उसके क्यारेक्टर को समझा जा सकता है सबसे पहले जानते हैं मुलांग एक वाली महिला के बारे में मुलांग एक जिनका जन किसी भी महीने में 1, 10, 19 या 28 तारिक को हुआ है तो उनका मुलांग एक होता है इस मुलांग वाली महिलाएं या लड़कियां बहुत सोशल होती हैं और समझदार भी होती हैं आपको जानकर खुशी होगी कि ये अपने घर वा परिवार को अच्छे से संभालती हैं मुलांग दो जिनका जन किसी भी महीने में 2, 11, 20 या 29 तारिक को हुआ है उनका मुलांग दो होता है इस मुलांग की लड़कियां शान्त सुभाव की होती हैं लेकिन उनमें सुन्दर और आकर्षत दिखने की बहुत चाहत होती है इसके लिए वो खर्च भी बहुत करती है तो अब आप समझ लीजिए आपकी जेब धीली तो नहीं होने वाली मुलांग तीन तीन मुलांग के अंतरगत तीन, बारा, एक्किस और तीस तारिक को जन लेने वाली लड़कियां आती है इनके चेहरे की हलकी सी मुस्कान और मिश्री सी मीठी बोली सबका दिल जीत लेती है तीन मुलांग की लड़कियां अपने घर परिवार के सदस्यों का बहुत ध्यान रखती हैं और सभी इनके प्रभाव में रहते हैं मुलांग चार चार, तेरा, बाइस और एक्तिस को जनका जन दिन आता है उन लड़कियों का दिमाग बहुत तेज होता है वो पढ़ाई के मामले में दूसरों की तुलना में तेज होती है लेकिन पढ़ाई के साथ इन्हें सजने धजने में भी बड़ी दिरचस्पी होती है मुलांग पांच पांच, चौदा और तेज मुलांग वाली लड़कियां सुलजे विचारों वाली और विनमर होती है उनकी मन में सबका साथ सबका विकास वाला फॉर्मूला होता है या खुद के साथ ही अपने परिवार को भी आगे बढ़ाने में मदद करती हैं मुलांग छे छे, पंद्रा और चौबीस दिनांग को जन्मी लड़कियां बेहत खुबसूरत होती है खुबसूरती के साथ ही वो अच्छी मा और पत्नी भी होती है उनका परिवार और समाज में बहुत सम्मान भी होता है तो आप सोच रहे होंगे ऐसी लड़की को कौन नहीं चाहेगा मूलांग साथ साथ मूलांग के अंतरगत साथ, सोल्ल और पच्चीस तारिख को जन्मी लड़कियां आती है इन्हें अकसर अकेले रहना और घूमना पसंद होता है लेकिन इन्हें लोगों की अटेंशन की भी चाहत होती है इनकी आर्थिक स्थिती थोड़ी कमजोर होती है जिन लड़कियों का जन्म 8, 17 और 26 तारीख को होता है वे बड़ी ही मेहनती और किसी भी काम को पूरे मन से करने वाली होती है उन्हें उपरी दिखावा बिलकुल पसंद नहीं होता ये अपने घर परिवार के सदस्यों का बहुत खयाल भी रखती है 9 मूलांक वारी लड़कियों का जन्म 9, 18 या 27 तारीख को होता है ये बेफिक्र रहना पसंद करती हैं और अपनी ही मर्जी की मालिक होती है इनके विचार मॉडन होते हैं लेकिन इन्हें गुसा भी बहुत जल्दी आता है तुमे तरो कैसी लगी ये जानकारी कमेंट डॉक्स में जरूर लिखें और शेयर करना ना भूले फिर मिलाकात होगी अगले विडियो में किसी नए विशे के साथ तब तक के लिए नमस्कार